खेलो दोस्तों आपका स्वागत है डी के अमेजिंग नॉलज पर आज का टॉपिक है पशुपतिनाथ मंदिर के बारे में रोचक तथ्य और कुछ अनोखी जानकारिया अगर यह जानकारी आपको पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और विडियो को लाइक करे तो शुरू करते हैं विश्व में दो पशुपतिनाथ मंदिर प्रसिद है एक नेपाल के काठमांडू का और दूसरा भारत के मंद सौर का दोनों ही मंदिर में मुर्तियां समान आख्रिती वाली है नेपाल का मंदिर बागमती नदी के किनारे काठमांडू में स्थित है और से युनेसको की विश्वधरोहर में शामिल किया गया है यह मंदिर भव्य है और यहां पर देश-विदेश से पर्यटक आते हैं पशुपती का अर्थ पशु अर्थात जीव या पराणी और पती का अर्थ है स्वामी और नात का अर्थ है मालिक या भगवान इसका मतलब यह क संसार के समस्त जीवों के स्वामी या भगवान है पशुपतिनात दूसरे अर्थों में पशुपतिनात का अर्थ है जीवन का मालिक माना जाता है कि यह लिंग वेद लिखे जाने से पहले ही स्थापत हो गया था पशुपती काठमांडू घाटी के प्राचीन शासकों के अ उलेख मिलता है कि मंदिर का निर्मान सोमदिव राजवंच के परशुप रेक्ष ने तीसरी सदी इसा पूर्व में कराया था। 605 इसवी में अमशुवर्मन ने भगवान के चरण छूकर अपने को अनुग्रहीत माना था। बाद में इस मंदिर का पुनह निर्मान लगभ सदी में इसका पुनर निर्मान किया गया। बाद में मध्ययुग तक मंदिर की कई निकलों का निर्मान कर लिया गया। ऐसे मंदिरों में भातपूर, ललितपूर और बनारस उन्नीसवी शताबदी के प्रारंभ में शामिल है। मूल मंदिर कई बार नश्ट हुआ है। इस वर्तमान स्वरूप नरेश भूपलेंद्र मल्ला ने 1697 में प्रदान किया। अप्रेल 2015 में आये विनाशकारी भूकंप में पशुपतिनाथ मंदिर के विश्व विरासत स्थल की कुछ बाहरी इमारतें पूरी तरह नश्ट हो गई थी। जबकि पशुपतिनाथ का मुख्य मंदिर और मंदिर की गर्ब ग्रिह को किसी भी प्रकार की हानी नहीं हुई थी। मंदिर के पुझारी पशुपतिनाथ मंदिर में भगवान की सेवा करने के लिए 1747 से ही नेपाल के राजाओं ने भारतिय ब्राहमनों को आमंत्रित किया था। बाद में माल्ला राजवंच क एक राजा ने दक्षन भार्तिय ब्राहमन को मंदिर का प्रधान पुरोहित नियुक्त कर दिया दक्षन भार्तिय भार्त ब्राहमन ही इस मंदिर के प्रधान पुजारी नियुक्त होते रहे थे वर्तमान में प्रचन सरकार के काल में भारतिय ब्राहमनों का एकाधिकार खत्म कर नेपाली लोगों को पूजा का प्रभाव सौप दिया गया कब खुलता है मंदिर यह मंदिर प्रतीक दिन प्रातह 4 बजे से रातरी 9 बजे तक खुला रहता है केवल दोपहर के समय और सायम 5 बजे मंदिर के पड़ बंद कर दिये जाते है मंदिर में जाने का सबसे उत्तम समय सुभा सुभा जल्दी और देश शाम का होता है पूरे मंदिर परिसर का भ्रमन करने के लिए 90-120 मिनट का समय लगता है निपाल में पशुपतिनाथ का मंदिर काथमांडू के पास देव पाटन गाउँ में बागमती नदी के किनारे स्थित है मंदिर में भगवान शिव की एक पांच मूह वाली मूर्ती है पशुपतिनात विग्रह में चारों दिशाओं में एक मुख और एक मुख ऊपर की ओर है प्रती एक मुख के दाएं हाथ में रुद्राक्ष की माला और बाएं हाथ में कमंडल मौजूद है मान्यता अनुसार पशुपतिनात मंदिर का ज्यो तिरलिंग पारस पत्थर के समान है कहते हैं कि ये प्रांचों मुख अलग-अलग दिशा और गुनों का परिचे देते हैं पूर्व दिशा की ओर वाले मुख को ततपुरुष और पश्चिम की ओर वाले मुख को सज्योत कहते हैं उत्तर दिशा की ओर वाले मुख को वामवेद या अर्धनारी श्वर कहते हैं और दक्षिन दिशा वाले मुख को अघोरा कहते हैं जो मुख उपर की ओर है उसे इशान मुख कहा जाता है इस मंदिर में भगवान शिव की मूर्ती तक पहुँचने के चार दर्वाजे बने हुए हैं वे चारों दर्वाजे चांदी के हैं पश्चिमी द्वार की ठीक सामने भगवान शिव जी के बैल नंदी की विशाल प्रति माए हैं पश्चुपतिनाथ मंदिर को शिव के बारा जियो तिरलिंगों में से एक केदारनाथ मंदिर का आधा भाग माना जाता है यह मंदिर हिंदू और बौध वास्तुकला का एक अच्छा मिश्रण है मुख्य पगोडा शैली का मंदिर सुरक्षित आंगन में स्थित है जिसका संरक्षन नेपाल पुलिस द्वारा किया जाता है यह मंदिर लगभग 264 हैक्टक शेत्र में फैला हुआ है जिसमें 518 मंदिर और समारक सम्मिलित है मंदिर की द्वीस तरिय छत का निर्मान तामबे से किया गया है जिन पर सोने की परत चधाए गई है मंदिर वरगाकार के एक चबूत्रे पर बना है जिसकी आधार से शिखर तक की उचाई 23 मीटर 7 सेंटी मीटर है मंदिर का शिखर सोने का है जिसे गजूर कहते हैं परिसर के भीतर दो गर्ब ग्रिह है एक भीतर और दूसरी बाहर भीतरी गर्ब ग्रिह वो स्थान है जहां शिव की प्रतिमा को स्थापित किया गया है जबकि बाहरी गर्ब ग्रिह एक खुला गली आ रहा है भीत्री आंगन में मौजूद मंदिर और प्रतिमाओं में वासुकी नाथ मंदिर, उन्मता भेरो मंदिर, सूर्य नारायन मंदिर, कीर्ती मुख भेरो मंदिर, बुदानल कंठ मंदिर हनुमान मूर्ती और 184 शिवलिंग मूर्तियां प्रमुख रूम से मौजूद है, जबकि बाहरी परिसर में राम मंदिर, विराट स्वरूप मंदिर, बारा जियोतिरलिंग और पंद्र शिवालय गुहेश्वरी मंदिर के दर्शन किये जाते हैं। पशुपतिनाथ मंदिर के बाहर आर्य घाट स्थिती है। वोरानिक काल से ही केवल इसी घाट के पानी को मंदिर के भीतर ले जाए जाने का प्रावधान है। पशुपतिनाथ मंदिर के संबंध में यह मान्यता है कि जो भी व्यक्ति इस्थान के दर्शन करता है, उसे किसी भी जन्म में फिर कभी पशु योनी प्राप्त नहीं होती है, हाला कि शर्ट यह है कि पहले शिवलिंग के पहले नंदी के दर्शन ना करे. यदि वो ऐसा करता है, तो फिर अलगे जन्म में उसे पशु बनना पड़ता है. मंदिर की महिमा के बारे में आसपास के लोगों से आप काफी कहानिया भी सुन सकते हैं. मंदिर में अगर कोई घंटा आधा घंटा ध्यान करता है, तो वो जीव कई प्रकार की समस्याओं से मुक्ट भी हो जाता है. एक पौरानिक कथा के अनुसार, भगवान शिव यहां पर चिनकारे का रूप धारन कर, निद्रा में चले बैठे थे. जब देवताओं ने उन्हें खोजा और उन्हें वारानसी वापस लाने का प्रयास किया, तो उन्होंने नदी के दूसरे किनारे पर छलांग लगा दी. कहा जाता है, इस दौरान उनका सींग चार टुकव में तूट गया था. इसके बाद भगवान पशुपती चतुर मुख लिंग के रूप में यहां प्रकट हुए थे. दूसरी कथा एक चरवाहे से जुड़ी है. कहते हैं कि, इस शिवलिंग को एक चरवाहे द्वारा खो जा गया था. जिसकी गाए का अपने दूद से अभिशेक कर, शिवलिंग के स्थान का पता लगाया था. तीसरी कथा भारत के उत्तराखन राज्य से जुड़ी एक पौराने कथा से है. इस कथा के अनुसार इस मंदिर का संबंध के दारनाथ मंदिर से है. कहा जाता है जब बांदवों को स्वक्प्रयान के समय भगवान शिवजी ने बैल के स्वरूप में दर्शन दिये थे. जो बाद में धर्ती में समा गए, लेकिन पुनर्ता समाने से पूर्व भीम ने उनकी पुंच पकर ली थी. जिस स्थान पर भीम ने इस कार्य को किया था, उसे वर्तमान में केदारनाथ धाम के नाम से जाना जाता है, एवं जिस स्थान पर उनका मुख धर्ती से बाहर आया, उसे पशुपतिनाथ कहा जाता है, पुरानों में पंच केदार की कथा नाम से. इस कथा का विस्तार से उलेख मिलता है ऐसी और जानकारी के लिए हमारे चैनल पर बने रहे और वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद